बताने वाला हूं। पिछली कट ऑफ का बच्चे ये सोचते हैं सर कितनी मेहनत करनी पड़ेगी इसमें सिलेक्शन के लिए, तो बेटा पहले तो आपको बता दूं पिछली दो बार का कट ऑफ एक नेगेटिव के साथ भी एक नॉन नेगेटिव भी है, यानी इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं थी जो 2016 में वैकेंसीज आई थी, ये 18 में इसकी ज्वाइनिंग हुई थी क्योंकि 16 में लास्ट में आई थी अक्टूबर में, और बच्चा इसका दिसंबर 2017 में रिटर्न हुआ और 18 में इसकी ज्वाइनिंग हो गई थी। ठीक है बच्चों, और ये 2020 में आई थी भर्ती, इसका दिसंबर 2020 में ही एग्जाम हो गया, यानी ये जुलाई अगस्त में आई है बच्चों, अगस्त में ये भर्ती आई है और दिसंबर में एग्जाम हो गया, और बच्चा ये लोग फरवरी मार्च में ट्रेनिंग पर भी चले गए हैं 2022 में, अभी इसी साल अभी ट्रेनिंग पर ही है। ठीक है, तो ये नेगेटिव मार्किंग वाली थी, ये नो नेगेटिव मार्किंग थी। दोनों को आप देखिए, इसमें वैकेंसी थी बेटा, तभी तो आपको पता चलेगा ना कट ऑफ का क्या आइडिया होता है। वैकेंसी इसमें इकहत्तर सौ थी और यहां पर वैकेंसी अट्ठावन सौ थी 2020 में। सर 2023 में कितनी एक्सपेक्टेड है वैकेंसीज का अनुमान पीछे भी था पिछले पेज पे, मैं यहां बता रहा हूं। तो इस बार जो है वैकेंसीज एक्सपेक्टेड है अभी तक वो पांच हजार प्लस है, यानी इन दोनों बार से कम, पांच हजार प्लस। अब वो पांच हजार के करीब हो सकती हैं, हो सकता है वो उनचास सौ भी रह जाए, वो हो सकता है इक्यावन सौ भी हो जाए, लेकिन इसके आसपास रहेगी बच्चों। ठीक है, ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था, जैसे हेड कांस्टेबल में पांच सौ चौवन है ना, तो मैंने बहुत पहले कह दी थी कि आठ सौ प्लस वैकेंसीज आपकी आने वाली हैं, और वो आठ सौ पैंतीस ही आई बच्चों, तो मैंने यहां भी आपको आइडिया दे दिया है। ठीक है, तो पांच हजार प्लस आपको डेट पता ही है कब फॉर्म आने वाले हैं, तो इनसे भी कम है, इससे कम ये थी और इससे कम ये वैकेंसी है बच्चों। यहां नेगेटिव मार्किंग, पेपर दोनों ही जबरदस्त लेवल के आए हैं, पेपर बिल्कुल भी आसान नहीं है, बच्चों की एक्सपेक्टेशन से अधिक आए हैं बच्चों, लेवल अधिक आया है। ठीक है, तो ये अब आप देखिए कि वैकेंसीज की बात करता हूं तो जनरल में जो मेरिट गई थी इकहत्तर सौ वैकेंसीज, इनमें लड़के करीब थे बच्चों अड़तालीस, अड़तालीस सौ लड़के थे और करीब बच्चों चौबीस सौ लड़कियां थी, थोड़ी बहुत कम ऊपर नीचे, तो ये बहत्तर सौ इकहत्तर सौ के बीच की वैकेंसीज थी। ठीक है बच्चों, तो इतनी वैकेंसीज थी, अड़तालीस सौ प्लस चौबीस सौ, तो बहत्तर सौ कहिए, इकहत्तर सौ नहीं। ठीक है, लड़के लड़कियों की अलग बता रहा हूं मैं, क्योंकि ये जस्ट इसकी आधी होती है, लड़कियों की वैकेंसी हमेशा लड़कों की आधी रहती है। दिल्ली पुलिस में रूल है कि टोटल वैकेंसीज का तैंतीस परसेंट लड़कियों को जाएगा ही जाएगा। ठीक है, ये रूल है बच्चों। तो अब जनरल की मेरिट सतहत्तर पे बेटा लगी थी लड़कों की, छियासठ पे लड़कियों की, ईडब्ल्यूएस तब होता नहीं था, छिहत्तर पे बेटा ओबीसी की लगी थी, मात्र एक नंबर का फर्क था, नेगेटिव मार्किंग नहीं थी, बासठ ओबीसी लड़कियां, एससी सत्तर और बेटा लड़कियों की छप्पन पर और एसटी चौहत्तर, लड़कियों की इकसठ। यानी देखिए बेटा ओबीसी और इसमें या लड़कियों में और लड़कों में बहुत ज्यादा फर्क नहीं होता, ओबीसी और एसटी में, एससी सबसे नीचे रहती है, यहां भी वही हुआ। ठीक है बच्चों, तो आप देखिए अट्ठावन सौ वैकेंसी, यानी बच्चों वैकेंसी सीधी चौदह सौ कम, तो फर्क तो होना ही था। अब कट ऑफ कितनी, नेगेटिव मार्किंग भी हुई, लेकिन देखो बेटा बहत्तर पॉइंट दो, ये सतहत्तर थी तो नेगेटिव का फर्क, लेकिन ये पेपर भी हार्ड था, इससे ये हार्ड था। इसमें करंट अफेयर्स अंधाधुंध पूछी गई थी, यानी एक कोई कोई पेपर था पचास में से अट्ठाईस क्वेश्चन सिर्फ करंट अफेयर्स, तो बच्चों को कभी ये सोचते थे एक एक दो दो ही तो पूछती है एसएससी करंट अफेयर्स, ज्यादा से ज्यादा दो हजार, तो करंट अफेयर्स कोई पढ़ के ही नहीं गया था, अनएक्सपेक्टेड पेपर आया था ये भी। ठीक है बच्चों, जो बच्चे लगे उनको पता भी है। और पहला जो पेपर दिया पांच दिसंबर को हुआ था, और जिनका पांच को पड़ गया वो तो बिल्कुल भौचक्के, पांच वाली शिफ्ट में से तो क्योंकि नॉर्मलाइजेशन होता नहीं था, उस शिफ्ट में से तो इक्का दुक्का बच्चा नजर आ रहा था, कुल लगा भी है। ठीक है, इसके बाद जो थे वो संभल गए बच्चे, वो आ रहा है करंट अफेयर्स आ रहा है, वो पढ़ने लगे दबा दब दबा दब, तो पिछले दो महीने का ही पूरा करंट अफेयर्स पूछ रहे थे उठा के। तो इस तरीके से बच्चों ये रहा था माहौल इस टाइम का। और इस टाइम का माहौल मैं आपको बता देता हूं कि भैया यहां पर जो आया मैथमेटिक्स एकदम अनएक्सपेक्टेड आया। रीजनिंग को ऐसे किया कि एक फिगर इस पेज पर, क्योंकि अब यहां ऑनलाइन पेपर हो गया था और बेटा ऑनलाइन तो यहां भी था, और फिर एक फिगर अगले पेज पर, एक फिगर अगले पेज पर, तो बच्चों को बहुत टाइम लग रहा था फिगर देखने में, है ना, पेपर कटिंग वगैरह, मिरर इमेज देखने में। तो यहाँ फिगर भी छह छह सात सात घुसा दिए थे रीजनिंग में। ठीक है बच्चों, और मैथ्स का बताएं तो मैथ्स में कैलकुलेशंस बहुत लंबी लंबी दे दी थी, सवाल बहुत आसान थे, कोई दिक्कत नहीं, कॉन्सेप्ट वही थे जो घिसे पिटे हैं, लेकिन कैलकुलेशंस लंबी थी। ठीक है, वो आज भी पेपर आपको मिल जाएंगे, मैं अभी बताऊंगा कैसे। और ये बेटा देखिए यहां पर ये ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ ये थी, जनरल की है, ओबीसी की है, एससी की है, एसटी की है, इधर फीमेल की आप कट ऑफ देख सकते हैं। तो इस तरीके से पूरा खेल यहां भी कट ऑफ को कम रखने का ही किया गया। तो जिस बच्चे ने बहुत बेहतरीन ढंग से पेपर किया वो आज सेलेक्ट और ट्रेनिंग कर रहे हैं। ठीक है बच्चों, अब आगे बात करें, और ऐसा नहीं है जो पहली बार तैयार।